जय हिंद। देखिए, डीआरडीओ द्वारा विकसित तपस ड्रोन के बारे में समझते हैं। ये पहले सर्वेलांस ड्रोन था, अब इसे हमला करने के लिए तैयार कर दिया गया है। ये अभी बेंगलोर में हो रहे एयर शो का ऊपर से एरियल सर्वेलांस किया है। इसका नाम तपस है। तपस का फुल फॉर्म होता है tactical airborne platform for aerial surveillance. तो टैक्टिकल का मतलब होता है कि बहुत ज्यादा दूरी नहीं, कम दूरी तक के लिए ये होता है। छोटे हमले को अक्सर लोग टैक्टिकल के नाम से हम लोग इसे जानते हैं। इसकी विशेषताओं के बारे में समझते हैं। ये एक्चुअल एक सर्वेलांस ड्रोन के रूप में इसे विकसित किया गया था, लेकिन अब इसे आर्मर ड्रोन के तौर पर तब्दील कर दिया गया। अमेरिका भी प्रेडिटर जो ड्रोन बनाया था वो पहले सर्वेलांस के लिए बनाया था, निगरानी के लिए। अब उसको क्या कर दिया, उसमें मिसाइल वगैरह लगा के हार्ड पॉइंट जोड़ के उसे घातक हथियारों से लैस कर दिया। आज दुनिया में सबसे ज्यादा तबाही वही मचा रहा है। तो ये जो हम लोग का तपस ड्रोन है, रुस्तम टू का ये एडवांस वर्जन है, तो ये अब हमला करने के लिए भी तैयार रहेगा। इसे डीआरडीओ ने विकसित किया और बनाने की जिम्मेदारी एचएएल हिंदुस्तान एरोनॉटिक्स लिमिटेड को दे दिया। वो अपनी प्रोडक्शन फैसिलिटीज में इसका विकास करेगी और तेजी से इसे आगे बढ़ाएगी। इसके नंबर मतलब आर्मी, एयरफोर्स, नेवी सबके लिए इसका प्रोडक्शन को आगे बढ़ाया गया। लगभग 76, 74 के आसपास में इसका नंबर को अभी ए, मांगा गया है, हालांकि और इसके नंबर्स को बढ़ाया जाएगा। शुरुआती परीक्षण इसका कर्नाटक में हुआ था। कर्नाटक के शुरुआत में इसका कोलार में परीक्षण हुआ। दूसरा परीक्षण जो पूरा बढ़िया से ट्रायल किया गया वो चित्रदुर्ग में। ये अक्सर क्वेश्चन पूछेगा, चित्रदुर्ग कहाँ है? कर्नाटक में। हालांकि पहले भी मिसाइलों के परीक्षण के लिए हमारे पास उड़ीसा का व्हीलर द्वीप, जिसका नाम चांदी ये कलाम द्वीप हो गया, उसके ऊपर है चांदी चांदीपुर और यहाँ पोखरन। ये चार जगह याद रखिएगा मिसाइलों के परीक्षण के लिए यह जगह है। इसके बारे में अब समझते हैं। देखिए, इसकी लंबाई जो है वो 31 फीट है। इसकी लंबाई को 31 फीट रखा गया है, जबकि इसके डैनो की चौड़ाई को 67 फीट रखा गया है। यानी इसका डैना जो है विंग स्पैन ज्यादा है। जितना ज्यादा विंग स्पैन रहेगा वो हवा में उतना ज्यादा स्टेबल रहेगा, वो कोई भी चीज स्टेबल स्टेबिलिटी उसकी बढ़ जाती है। इसमें टर्बोप्रॉप टाइप के इंजन लगे गए हैं जिसके फैन बाहर होते हैं। टर्बोप्रॉप इंजन के फैन क्या होंगे, बाहर रहेंगे। इसमें तीन ब्लेड दिए गए हैं घूमने के लिए, जबकि तुर्की का जो टीबी टू ड्रोन था उसमें दो ही विंग्स थे, दो ही फैन है घूमने के लिए, इसमें तीन फैन है। जो तुर्की ने पूरी दुनिया में हल्ला कर दिया कि उसी का ड्रोन सबसे बढ़िया है, उसका जो ड्रोन है उसमें दो ही विंग लगे हुए हैं। हम लोग का जो ड्रोन है उसका जो इंजन है वो ज्यादा पावरफुल है, वो तीन टर्बो ब्लेड है उसमें 130 किलोवाट ये जनरेट करेगा, इतना इसका पावर है। जबकि तुर्की का जो टीबी टू ड्रोन था वो 75 किलोवाट ही जनरेट करता था। ये तुर्की का यही ड्रोन है जो अजरबैजान की लड़ाई में पूरी तरह से तख्ता पलट कर दिया था, या आर्मी ये यूक्रेन की सेना का पूरा मदद किया था यही टीबी ड्रोन ड्रोन। इस ड्रोन की जो सर्विस सीलिंग है, जब ऊंचाई होती है उसे सर्विस सीलिंग टेक्निकल भाषा में बोला जाता है, पैंतीस हजार फीट है। पैंतीस हजार फीट पे कमर्शियल जहाज उड़ते हैं। इसका मतलब ये जहाज की हाइट पे उड़ेगा, छोटे मोटे चीज नीचे से पकड़ भी नहीं पाएंगे। यहाँ पे इंडोरेंस जो है इसमें कितने देर तक उड़ सकता है, ये तो अट्ठारह घंटे की इसकी इंडोरेंस क्षमता है। रेंज जो है ये एक हजार किलोमीटर तक जाकर हमला कर सकता है। यहाँ पे इसकी रफ्तार साढ़े तीन सौ किलोमीटर प्रति घंटा बताई गई है। यहाँ पे अभी इसकी रफ्तार इंजन और स्मूथ होंगे। इसके खाली वजन, केवल मतलब जो जहाज का वजन है, इस ड्रोन जो है, इस ड्रोन का अकेले वजन 1800 केजी है।
लेकिन यह ले जा सकता है साढ़े तीन सौ केजी का पेलोड। यहीं से इसकी एडवांसमेंट चालू होती है कि साढ़े तीन सौ केजी के हथियार को ये ले जा सकता है, जबकि तुर्की का जो टीबी टू ड्रोन था वो महज डेढ़ सौ केजी के ही वजन को ले जा सकता था। डेढ़ सौ केजी में वो दो से तीन मिसाइलें ही ले जा सकता था, जिस वजह से उसे बार बार वापस आना पड़ता था। दूसरा, ये एक राफेल में मतलब पचास राफेल खरीद, इसको एक राफेल में ये पचास ठो आ जाएगा और तगड़ा इतना खतरनाक जिसका कोई अभी रेट डिस्क्लोज नहीं होता है ये डिफेंस के चीजों की, इसलिए हम लोग इसका अंदाजा लगा सकते हैं, लेकिन ये बहुत सस्ता होता है। इसका रेट अभी किसी को एक्चुअल नहीं पता होता। तो साढ़े तीन सौ केजी का ये हथियार ले जा सकता है, टीबी टू ड्रोन से ज्यादा ले जा सकता है। हालांकि तुर्की भी अपने ड्रोन्स को एडवांस कर रहा है। इन ड्रोनों में हार्ड पॉइंट लगाए जाएंगे, चार हार्ड पॉइंट्स लगाए जाएंगे, दो इस विंग्स पे, दो इस विंग्स पे। हार्ड पॉइंट उसे कहते हैं जहां पर हम हथियारों को अटैच कर सकते हैं। तो इसमें चार हार्ड पॉइंट लगा दिए जाएंगे जहां से हम हथियारों को अटैच कर सके और फिर उससे हम लोग फायर कर सकते हैं। ये ड्रोन ज्यादातर काम आते हैं टैंक्स वगैरह को उड़ाने के लिए यहाँ पे, और हम लोगों ने टैंक को उड़ाने के लिए पहले से ही ऑलरेडी मिसाइल डेवलप कर लिया है, Helina missile. Helina missile tanks के लिए एकदम घातक साबित होती है। अब हेलिना मिसाइल अकेले का वजन 50 केजी है, एक हेलिना मिसाइल का वजन 50 केजी है। तो अगर हम सात ठो हेलिना मिसाइल लाद देते हैं तो साढ़े तीन सौ केजी टोटल वेट हो जाता है। और आपको पता है कि इसकी क्षमता ही जो है वो साढ़े तीन सौ केजी उठाने की है, यानी हम लोग एक साथ सात हेलिना मिसाइल छोड़ सकते हैं। यानी वो करोड़ों का टैंक भेजो, हम यहां से ड्रोन भेजते रहेंगे। युद्ध नीतियां बदल चुकी हैं। यूक्रेन की लड़ाई और आर्मेनिया और अजरबैजान की लड़ाई ने यह साबित कर दिया कि अब जिनके पास ड्रोन टेक्नोलॉजी बेहतरीन है वही आगे निकलेगा। अब देखिए, ईरान जैसा छोटा देश जो डिफेंस के मामले में आत्मनिर्भर नहीं था, वह छोटा देश ईरान भी रूस को ड्रोन दे रहा है कि हमारे ड्रोन से आप यूक्रेन में मारिए। तुर्की जो भी हथियार के निर्यात में उतना नहीं प्रसिद्ध था, लेकिन उसने भी यूक्रेन को दिया मारने के लिए, और ये ड्रोन तख्ता पलट कर दिए, पूरी तरह से माहौल बदल दिए। ये ड्रोन बहुत सस्ते होते हैं, मेन लड़ाई इसी चीज की, बहुत सस्ते होते हैं। यहाँ पर ड्रोन में कोई पायलट नहीं बैठता, इसलिए ह्यूमन कैजुअलिटी का कोई बात नहीं होता है। तो ये आर्मर ड्रोन अब हो जाएगा, ये टीवी टू ड्रोन, और सात मिसाइलों को ले जा सकता है। और टैंक का हाल ये हो जाता है, देख सकते हैं यहाँ पर। इसमें अलग तरह का नेविगेशन सिस्टम जोड़ा गया है। दुनिया के जितने ड्रोन हैं, मतलब ज्यादातर ड्रोन जैसे टीबी टू ड्रोन हो गया और ईरान का ड्रोन हो गया, ये जीपीएस का प्रयोग करते हैं और जीपीएस की कंट्रोलिंग अमेरिका के पास है। तो हम अपना आंख अमेरिका को नहीं दे सकते हैं। तो भारत ऐसा है कि क्योंकि हमारे पास इसरो ने गगन सैटेलाइट सिस्टम छोड़ दिया, तो ये।